BJP जो है बहुत जोर शोर से लगी हुई है, रैलियों पर रैलियां हो रही हैं और उनका नारा ये है कि हम रिवाज बदलेंगे। हर पाँच साल में सरकार बदलती है, सैंतीस साल से होता आ रहा है, इस बार नहीं होगा।
बिल्कुल।
आपका असेसमेंट क्या है?
देखिए, भाजपा ने कहा हम रिवाज बदलेंगे, ये भाजपा कह रही है। हिमाचल क्या कह रहा है? हिमाचल कह रहा है भाजपा रिवाज नहीं, सरकार बदलेंगे। क्यों बदलेंगे, उसका भी एक है ओपीएस, ओल्ड पेंशन स्कीम, सबसे बड़ा मुद्दा मुझे लगता है, मेरा मानना है हिमाचल में बन चुका है। ओपीएस लागू करने के लिए सरकारी कर्मचारी सड़कों पर रहा, आंदोलित रहा, लेकिन उसको अपमानित किया गया ये कह के जयराम ठाकुर जी द्वारा विधानसभा में खड़े होकर पेंशन चाहिए, चुनाव लड़िए और विधायक बन जाइए, जिंदगी भर की पेंशन। ये उनका अपमान था, असंवेदनशीलता थी। घोषणा पत्र इनका जारी हुआ है, ये तो हमारा है,
उनसे ले लीजिए उनका।
नहीं नहीं है, है मेरे पास।
अच्छा,
ये इनका घोषणा पत्र है। अब इस घोषणा पत्र में ढूंढा हमने, ढूंढा है ना, ढूंढने में ओपीएस का ओ नहीं मिला, सरकारी कर्मचारी उम्मीद लगाकर बैठा था। वहीं Congress के 31 अगस्त को घोषणा पत्र नहीं, 10 गारंटी में पहली गारंटी भारतीय राष्ट्रीय Congress सरकार बनाते ही 10 दिन के भीतर पहली कैबिनेट मीटिंग, पहला फैसला ओपीएस पर मोहर और लागू होगा। बैंक खातों में 1 जनवरी से, 1 जनवरी 2023 से पैसा आना शुरू हो जाएगा। ये हमने छत्तीसगढ़ में कर दिखाया, राजस्थान में कर दिखाया। राजस्थान में ओपीएस का पैसा खातों में चल गया, सबसे पहला मुद्दा। दूसरा आ जाइए बेरोजगारी, सबसे बड़ा।
वैसे BJP मानती नहीं है इस बात को कि राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में आपने किया है।
हाँ, मैं, मैं आपको वीडियो देती हूँ, सबूत देती हूँ, जो उनकी पेंशन खाते में चली गई ना, आज राजीव शुक्ला जी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो लाभार्थी हैं जिनके खातों में पेंशन चली गई है उन सभी के वीडियो रन किए, सब सबूत दे दिए। 400 लोगों की राजस्थान में हो गई, 100 के तो डॉक्यूमेंट आ गए, बैंक खाते आ गए, वीडियो चलाए आज की लाइव पीसी की, बिल्कुल खातों में पैसा चला गया, चला गया।
पुरानी पेंशन शुरू हो गई, ठीक है, चलिए हिमाचल में ये करेंगे आप, ठीक है, अगली बात बताइए।
दूसरा, दूसरा यहाँ पर बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है। इन्होंने कहा 2017 के घोषणा पत्र में हम 8 लाख युवाओं को देंगे, इस बार भी कह रहे हैं 8 लाख युवाओं को रोजगार देंगे भाजपा। हम कह रहे हैं 1 लाख सरकारी नौकरी के पक्के पद जो खाली हैं या अभी जो रिटायर होंगे हम उसको पहले एक साल में भर देंगे। हम 5 लाख युवाओं को पक्की जो है रोजगार का देंगे। ये क्या सौगात में देके जा रहे हैं? 14 लाख युवाओं को बेरोजगार छोड़कर जा रहे हैं। 2 करोड़ नौकरी का दिल्ली से वायदा था, इनका हिस्सा मिलना चाहिए था, 14 लाख बेरोजगार छोड़ के जा रहे हैं। ये सौगात है, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है। दूसरा आ जाइए महंगाई। इस पूरे इनके घोषणा पत्र में ग्यारह में ग्यारह जो बिंदु इन्होंने संकल्प किया, माँ महंगाई का माँ नहीं है, महिला का माँ पहले 11 में नहीं है, 3 सिलेंडर फ्री देंगे, लेकिन सच्चाई ये है एक सिलेंडर की कीमत 1150 रुपए पहुंचा दी, सब्सिडी मिल नहीं रही है, चूल्हे ठंडे पड़ चुके हैं, फ्री दोगे भरवाएगा कौन?
ठीक है,
अब महंगाई आ गई, बेरोजगारी आ गई, ओपीएस।
इतनो इतने पर बात कर ले पहले।
लास्ट एक और, सेब, सेब का बागवान किसान बड़ा मुद्दा है।
अच्छा ठीक है,
क्या उचित दाम उसे देंगे? कोई बात नहीं। क्या उस पे जो जीएसटी कार्टून पे 12% से 18% उस पे कुछ कहा है? नहीं, वो कह रहे उतनी लगेगी पर 12 से ऊपर हम दे देंगे। हम कह रहे हैं हम जीएसटी बढ़ने ही नहीं देंगे।
हम आपको उचित दाम दिलवाएंगे और उचित दाम सेब का, किसान का हिमाचल तय करेगा, ना कि कोई पूंजीपति मित्र तय करेगा। 30 और 60 रुपए का मैंने, मैंने खरीदा है, बिक रहा था 30 और 60 रुपए का सेब हिमाचल में जो बिक रहा है वो हिमाचल से बाहर भारत की राजधानी दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में 500-600 रुपए किलो बिक रहा है।
अच्छा चले ठीक है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।